दोस्तो आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आप बिना पैसे लगा करके बिजनिस कैसे सुरू कर सकते हो और आप बिना पैसे लगा करके आप कैसे दिन का 500 से 1000 रुपए कैसे कमा सकते हो तो इस वीडियो में आपको मैं यही बताने वाला हूँ तो वीडियो क दोस्तो लाज तक का जरूर देखिएगा आपको पूरी जानकारी मिलने वाली है तो अगर आप बीच में वीडियो को छोड़ कर जाते हो तो आपको कुछ समझ में नहीं आने वाला तो दोस्तो आपकी दो तीन मिनट की जो वीडियो है आपके जिन्दिगी में बहुत ही जाद मोटिवेशन और एक बहुत जादा रोजगार देने वाली है तो इस वीडियो को लाज तक का जरूर देखिएगा चलिए दोस्तो वीडियो को शुरू कर लेते हैं और जान लेते हैं कि आप बिना पैसे लगाए बिजनिस कैसे सुरू कर सकते हैं दोस्तो मैं आपको तीन से चार बिजनिस के बारे में बताने वालों कि आप बिना पैसे लगाकर के बिजनिस को सुरू कर सकते हो इस पे दोस्तो आप ये भी समझ लीजेए हैगर आप इसमें पैसे नहीं लगाते हैं तो आपको इसमें थोड़ा मेहनत भी ज्यादा करनी बता हूं कि आपको कैसे काम को अपने सुरू करना है तो पहले आपको करना क्या है कि आप पहले अपने एरिये में आप 10-20 km के दूरी पी आप यह पता करिए कि आपके एरिये में मैनुफेक्ट्रिंग क्या क्या चीजें होती है जैसे दोस्तों पुछ जगे पर ऐसे होगा कि कि मेनिफेक्ट्रिंग हो रही होगी कुछ ऐसे लोग होंगे जो मसाला पैकिंग करते होंगे कुछ लोग ऐसे होंगे जो ऐसी चीजे बनाते होंगे जो लोज की जरूरत को पूरी करती होगी तो इन जगों पर आपको जाना है उन लोगों से मिलना है आपको उन लोगों से मिल जरूर मान जाएंगे तो इसके लिए दोस्तों आप बेफिकर रही है कुछ ही 100% में 5% ऐसे लोग मिलेंगे ऐसे manufacturing मिलेंगे जो आपको इस deal के लिए मना कर दे लेकिन 95% लोग आपको इससे मना नहीं करेंगे दोस्तों लेकिन इसमें आपको इमानदारी से काम करना होगा इसके आपको करना क्या पड़ेगा शुरुआत में ऐसा हो सकता है कि आप शुरू में आपको माल ना दे तो उसके लिए आप से कुछ चीज ले सकता है जैसे कि आपका यह तो आधार काड या आपकी आड़ी या आप से कुछ ऐसी चीज़े जिससे आपको विश्वास हो जाए कि आप उसका पैसा वापस कर दोगे तो उससे आपको यह बात करनी है कि हम आपका माल लेके जाएंगे आपको हमें मैनुफेक्ट्रिंग रेट में दीजिए सौरी दोस्तों आप हमें होलसे रेट में दीजिए उसके बाद दोस्तों जैसे कि छोटी-छोटी दुकाने होती है आपके पास बाइक है या आपके पास साइकल है उससे आप अपने गाउं के चार से पांच गाउं में या तो सहर में जाकर के बात कर लिजे कि हम इस चीज का बिजनिस करते हैं उन लोगों से बताएं उसके पाद वो जो प्रोड़क्ट है आप वहां से उठा करके क्या देजिए वो पैसा लेकर आप डिरेक्ट जोग मेनुफेक्ट्रिंग करते हैं उनको दे दीजिए इससे दोस्तों आपका ये कि फैदा हो जाएगा कि आपको ये पी रुपए पैसे नहीं लगाएं आपने श्रीप ट्रेडिंग किया इधार का माल उधार करके आपको जो पै देरी मत करिये अगर आपने उसको एक दिन के लिए बोला है तो आप उसको एक दिन में पैसा दे दीजिए इससे होगा क्या कि आपको जो आगे की जब उसको माल लेना होगा तो आपको फिर कोई दिक्कत नहीं होगी अगर आप उसे चार से पांच बाल लें देन अच्छा क करेंगे तो आपको हो सकता है कि ज्यादा से ज्यादा उधार भी दे सकता है दोस्तों कुछ दिन तक आप ऐसे करते रही है जब आपका प्रॉफिट अच्छा खासा हो जाए आप अच्छा पैसा कमा ले तो उसके बाद दोस्तों आप अपना खुद का भी बिजिश शुरू कर सकते हो या नहीं करना चाहते तो आप उसी की तरीके से और भी सारे प्रोड़क्ट ले करके मार्केट में सेल कर सकते हो दोस्तों यह जो मैं बता रहा हूं यह कोई नया तरीका नहीं है इसको काफी लोग कर रहे हैं इससे अच्छा खासा पैसा कमा रहे हैं आप लोग भी इ करके पैसा देते हैं मैं उनको माल देता हूं और इसके बाद मुझे साम करके एक पूरा हिसमाइब कर quell दोस्तों मैं आपको आगे वीडियो में उनलोगों से पहते हैं कि लेक्षा कितना कमाते हैं और उननों से कितना प्राविट हो लेखेएयो क् dei जानकारी अब वीडियो आती रहेंगी उस पर आपको कोई प्रॉब्लम ही नहीं होगी आप सिर्फ हमारी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्वाद नमस्कार दोस्तों